जय माता रानी, हर हर महादेव। Neeta Vikram परिवार में आप सभी का मैं नीता स्वागत करती हूँ। वर्ष 2022 में महाशिवरात्रि व्रत कब रखना है, पूजा पाठ का क्या शुभ मुहूर्त है, यह सभी जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से आपको प्राप्त हो रही है। महाशिवरात्रि का व्रत भोलेनाथ और माता पार्वती के प्रसन्नता के लिए रखा जाता है। ऐसा माना जाता है फागुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि, जिसे हम सभी महाशिवरात्रि कहते हैं, इस दिन पे भोलेनाथ और माँ पार्वती का विवाह हुआ था। इस दिन पे भोलेनाथ का व्रत पूजन करने से, जप अनुष्ठान इत्यादि करने से मनुष्यों के जीवन के हर प्रकार के दुख दूर हो जाते हैं। मृत्युलोक के देव भोलेनाथ का महामंत्र पांच अक्षर का है, इसलिए आप सभी को महाशिवरात्रि की तिथि में ओम नमः शिवाय इस महामंत्र को अवश्य जपना चाहिए। आप सभी यह महामंत्र कमेंट सेक्शन में भी अवश्य लिखिए, आपकी मनोकामना शीघ्र अतिशीघ्र पूरी होगी। वर्ष 2022 में महाशिवरात्रि की तिथि 1 मार्च की मध्यरात्रि तीन बज के सोलह मिनट से प्रारंभ होगी और इस तिथि की समाप्ति 2 मार्च की मध्यरात्रि में 1 बजे होगी। ऐसे में दोस्तों, हम हमेशा सूर्य उदय की तिथि में ही व्रत पूजा पाठ करते हैं। 1 मार्च 2022 मंगलवार के दिन आप सभी को महाशिवरात्रि का व्रत करना है और इसी दिन पे आप दिन भर पूजन अर्चन व्रत उपवास भी करेंगे। जैसा कि नाम से ही आपको पता पड़ रहा है, महाशिवरात्रि यानी रात्रि में चार प्रहर की पूजा से भोलेनाथ अत्यधिक प्रसन्न होते हैं। तो अब मैं आपको बता दूं, आपको यह चारों प्रहर की पूजा कब कब करनी है। रात्रि का पहला प्रहर छः बज के इक्कीस मिनट से लेके नौ बज के सत्ताईस मिनट तक एक मार्च को रहेगा। रात्रि का दूसरा प्रहर पहले नौ बज के सत्ताईस मिनट से शुरू होगा और मध्य रात्रि में बारह बज के तैंतीस मिनट को इसकी समाप्ति होगी। रात्रि का तीसरा प्रहर मध्य रात्रि में बारह बज के तैंतीस मिनट से शुरू होगा, इसकी समाप्ति तीन बज के उनचालीस मिनट पे होगी। और दोस्तों, रात्रि का चौथा एवं अंतिम प्रहर सुबह तीन बज के उनचालीस मिनट से शुरू होगा और इसकी समाप्ति सुबह छः बज के पैंतालीस मिनट पे होगी।
जो लोग पूरी रात्रि भर भगवान भोलेनाथ का उपासना, पूजन, अर्चन करते हैं, वह इन चारों प्रहर में विशेष पूजा पाठ करते हैं, जिससे कि उनकी मनोकामना पूर्ण हो। और कई लोग केवल निशीथ काल की पूजा करते हैं। दोस्तों, निशीथ काल की पूजा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, तो आप सब भी महाशिवरात्रि में रात्रि की निशीथ काल पूजा का समय नोट कर लें। निशीथ काल की पूजा का समय है रात में बारह बज के आठ मिनट से लेके रात में बारह बज के अट्ठावन मिनट। दोस्तों, यह पूजा बहुत ही विशेष होती है, करीब करीब पचास मिनट का यह समय है। इस समय पे आप सभी को प्रयत्न करते हुए भोलेनाथ के मंत्रों का जाप करना चाहिए, अभिषेक करना चाहिए, पूजन अर्चन करना चाहिए, जिससे कि आपके जीवन में सुख सौभाग्य की वृद्धि हो। तो निशीथ काल का भी समय अब आपने लिख लिया है। अब दोस्तों, जब महाशिवरात्रि व्रत पूर्ण हो जाएगा और आप अपने व्रत का पारणा करेंगे, यानी अगले दिन सुबह दो मार्च को आप सभी का महाशिवरात्रि व्रत पूर्ण होगा सुबह छः बज के पैंतालीस मिनट पे। तो आप छः बज के पैंतालीस मिनट के बाद व्रत का पारणा कर सकते हैं। आपने सुबह सुबह स्नान पूजा पाठ कर लिया हो तो उसके बाद आप भोजन भी ग्रहण कर सकते हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि का व्रत कौन रखता है? सभी रखते हैं। हर एक स्त्री, पुरुष, बच्चे इस व्रत को रख सकते हैं। आपके शरीर में जितनी शक्ति हो उस अनुरूप आप इस व्रत को रखें। कई लोग महाशिवरात्रि पे निर्जल होके व्रत रखते हैं और कई लोग इस दिन फलाहार ग्रहण करके व्रत रखते हैं। जैसे कि आप दूध ले सकते हैं, चाय कॉफ़ी बहुत ज़्यादा व्रत में नहीं लेनी चाहिए तो आप एक या दो बार चाय ले सकते हैं। इसके अलावा फल खा के आप इस व्रत को कर सकते हैं, जैसे कि आम, केला, सेब, इस प्रकार के जो भी मौसमी फल हैं, अंगूर, अनार इत्यादि, ये सभी फल खा सकते हैं आप व्रत में। व्रत में दोस्तों खासतौर पे अनाज बिल्कुल नहीं खाया जाता है, तो भोजन पदार्थों में अनाज मत लीजिए। ये तो व्रत उपवास का एक हिस्सा हो गया, जबकि हम भोजन का त्याग कर देते हैं और कठिन तप करते हैं, जिससे कि भगवान हमारी प्रार्थना को सुने। इसके अलावा इस दिन पे दोस्तों विशेष तौर पे हरे रंग के कपड़े पहनने चाहिए, क्योंकि फागन का महीना चल रहा है। हरे रंग के कपड़े पहन के भोलेनाथ शिव शंभू का पूजन करा जाएगा। जो लोग हरे रंग के कपड़े नहीं धारण कर सकते वह सफ़ेद हल्के रंग के कपड़े पहन के भी भोलेनाथ का शिव पूजन करें।
आपको उत्तम फलों की प्राप्ति होगी। पूजा पाठ की संपूर्ण विधि बहुत ही जल्दी चैनल पे मैं डालूंगी। इसके अलावा आप इस दिन पे भगवान भोलेनाथ का अभिषेक कर सकते हैं। पांच चीज़ों से अभिषेक हमेशा करा जाता है, दूध, दही, घी, शक्कर, शहद। इसके अलावा इस दिन पे भोलेनाथ का श्रृंगार करा जाता है, उन्हें वस्त्र इत्यादि अर्पित करके विधिवत पूजन करा जाता है, जो मैं कोशिश करूंगी आपको करके दिखाऊं। साथ ही साथ आप लोग अक्सर पूछते हैं कि महाशिवरात्रि के व्रत में कब सो सकते हैं। तो दोस्तों, दिन के समय आप हो सके तो थोड़ी देर आराम कर लें, क्योंकि महाशिवरात्रि में रात्रि पूजन का विशेष महत्व होता है और रात्रि के समय जाग के पूजन अर्चन करा जाता है। रात्रि के समय जाग के साधना करी जाती है, रात्रि के समय जाग के जाप इत्यादि करा जाता है। इस प्रकार से भगवान भोलेनाथ का पूजन करने मात्र से आपके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। जो लोग भी महाशिवरात्रि के दिन व्रत पूजा पाठ करते हैं, उन्हें महाशिवरात्रि के व्रत में सुबह सुबह जल्दी उठना चाहिए, पूजा पाठ करना चाहिए और दिन भर शुद्ध और पवित्र भाव से रहते हुए रात्रि के समय जागरण जरूर करना चाहिए। रात्रि जागरण की शिवरात्रि के व्रत में विशेष महिमा है। दोस्तों, इस दिन आपको मंदिर जाके या अपने घर पे शिव जी का अभिषेक करना चाहिए। शिव जी का अभिषेक करने के लिए दूध, दही, घी, शक्कर, शहद, ये पांचों चीज़ें आपको लाना चाहिए और ओम नमः शिवाय कहते हुए भोलेनाथ का अभिषेक करना चाहिए। इसके बाद बिल्वपत्र, शमीपत्र इत्यादि भोलेनाथ पे चढ़ाया जाता है। अकौवे का फूल चढ़ाया जाता है, भस्म अर्पित करी जाती है। यदि आपके पास कोई इत्र हो तो भोलेनाथ को इत्र भी इस दिन अर्पित करा जाता है। भोलेनाथ का श्रृंगार सुंदर सफेद रंग के पुष्पों से करा जाता है। कई कई जगह भोलेनाथ को पगड़ी पहनाई जाती है, उनका सुंदर श्रृंगार करा जाता है। दोस्तों, अपने प्रभु से आप जितना अधिक प्रेम करेंगे, आपके जीवन में उतनी ही अधिक सफलता आपको प्राप्त होगी, दुख और तकलीफ भी दूर होते जाएंगे। तो इसलिए भोलेनाथ का आप प्रेम के साथ नाम लीजिए। पंचाक्षर मंत्र, पांच प्रकार के पुष्प, शिवलोक की महिमा का वर्णन इस प्रकार आप करते रहेंगे तो शिवेन सह मोदते, यानी शिव के साथ आपको खुशी की प्राप्ति होगी। वैसे भी दोस्तों, शिवजी अपने भक्तों की मनोकामना शीघ्र अतिशीघ्र पूरी करते हैं, तो इस प्रकार से हम सभी को भोलेनाथ के नाम का जयकारा लगाना चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन में शिव नामक योग बन रहा है। इस योग में ग्यारह बजे के बाद से आप जितना अधिक हो सके भोलेनाथ के नाम का जयकारा लगाएं और ओम नमः शिवाय ये महामंत्र है, इसका जाप करें। इसके अलावा विस्तृत रूप से आप पूजा पाठ जाप कैसे कर सकते हैं, आगे आने वाले वीडियो में आपको सभी जानकारी दोस्तों बताऊंगी।
साथ ही साथ आप मंदिर जाएं और भोलेनाथ के ऊपर जल अर्पित करें, पूजा पाठ करें, जैसा भी आपसे बने ज़रूर करें। देखिएगा आपको बहुत ही राहत महसूस होगी। सच्ची भक्ति के साथ केवल भोलेनाथ के मंदिर का दर्शन करने मात्र से भोलेनाथ अपने भक्तों के पापों को क्षमा कर देते हैं। इस प्रकार से भोलेनाथ के नाम का जयकारा लगाइए। आज का वीडियो दोस्तों यदि आपको अच्छा लगा है, संपूर्ण जानकारी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए, अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए, जिससे कि मुझे पता पड़ेगा कि वीडियोस आपको पसंद आते हैं। आगे आने वाले वीडियोस में शिव जी की बारात की कहानी, शिव जी की कहानियाँ आपके साथ बहुत ही रोचक वीडियो लेके आने वाली हूँ। तो Neeta Vikram चैनल पे महाशिवरात्रि 2022 हर्षोल्लास के साथ हम मनाएंगे और महादेव के नाम का जयकारा लगाएंगे। हर हर महादेव, जय महाकाल।